मेरे अपने बच्चे नहीं है पर यही मेरे 35 बच्चे हैं जहासी की रहने वाली रचनात्रिपार्थी बेजुबानों की मा बन चुकी है जी हां रचनात्रिपार्थी ने 35 स्ट्रीट डॉक्स को अपने घर में पना दे रखी है आए जानते हों की कहानी मैं बारा साल की थी तो एक आई वांड़े पपी तो एक जान पैचान वाले थे अंगलो इंजिन अंकल उनके घर में अलसेशन थे उसने पपीज दिये थे तो उनके पपीज को मैं एक को मैं अडॉप करना चाहती थी पार निकल के जब आई तो वहां पे एक स्ट्रेड ऑग थी उसके वी दो पपी से तो मुझे लगा कि इसको तो घर ले जा रही हूं इनको नहीं ले जा रही हूं तो मुझे लगा कि इनकी कोई गलती नहीं है तो वहां से मुझे प्रती जादा लगा हुआ डॉग्स तो कोई भी हो लगा तो शुरू सही था लेकिन मुझे प्रती तब लगा कि इनको जादा जरूरत है बच्पन का लगाव और बड़े होने पर एक्सिदेंट की वज़े से उनका लगाव पेजवाना से और बढ़ गया एक बार एक mother dog hurt हो गई थी उसके चार पपी से वहां से जब मैं वापस जासी आ रहे थी तो मुझे लगा कि उन चारों पपी में से एक की गाड़ी एक पैर गाड़ी के नीचे आ गया था और वो अनफॉर्शनेटली मेरी ही गाड़ी थी तो पैर हाला कि टूटा नहीं था पर चोट लग गए थी उसे तो I couldn't leave that puppy there तो मुझे लगा कि इसको लेकर आना चाहिए उसको मैं लेकर आई उसके अलावा एक और डॉग थी वो प्रेगनन थी तो जब मैं जहां सी वापस है उसके बाद वो मुझे मिली नहीं तो उसका भी accident हो चुका था तो उसको भी फिर म बहुत सपोर्ट करती है माइफाद इस रिटायर तो उनकी पेंशन भी he puts into it उनका देख भाल उन खाने पीने का इंतिजाम वो करते हैं मेरा मेडिकल का होता है इनके मेडिसिंस के जितने होते हैं और वेटनेर इनकी जो फीस होती है वो मेरे दरब से जाती है बाकि इनका जो सबके कम्रों में कूलर है और फैंस है तो वो जो एक्सपेंसे है और गर्मियाओ के सब्रों के ब्रदर है वो बहर गर्ते है आपको से जनेचकल नेच्बिक्र ने इतने अचल तो पिस चार्डिकल ली नीच्वे हैं वट्चों वो अटे बच्छों के ए 9 कई सदो हुए चटेन गोजिए मेरे तक वाजिएर्ट टृ明ि और इविमकाई पित्डाबिकिम्हा और मैं सिंगल हूं मेरे यही बच्चे एंग॥ और इंसानी बच्चे नहीं है फ़री बच्चेर मेरे पास on 35 उन्हीं रचना के पड़ोसिण से भी जाना कि उनका रचना के शौक पर क्लवकर में अम्लिकर मतО्शी हैं जोनारी इनौशिदा करें उत्यूंतुर पर रगोसिए बेलेंस बैलेंस बनाते Sig досCN. भी रचना इन बेजुमानों का ख्याल रखना जारी रखती हैं लेकिन मैं उनकी बहुत थैंकफुल हूँ शुरू में थोड़ी कंप्लेंच आती थी क्योंकि मैं समझती हूँ कि एक खुता होता है तो दिक्कत करता है जब इतने सारे हैं तो दिक्कत कई गुना बढ़ जाती ह तो उनकी गलती नहीं है उन्होंने कंप्लेंच किया हमने उसको उनको समझाने की कोशिश की बताने की कोशिश की कि ये आपको परिशान नहीं करेंगे और आवास के अलावा और कोई परिशानी मेरी डॉक्स की तरफ से उनको नहीं होती है गंदगी करते हैं वो कंप्लेंच आती हैं तो मैं खुच जाके साफ करती हूं तो यह का अपनी थी रचनात्री पार्ठी की जो बेजुबानों की माँ बन गई हैं आप भी बेजुबानों का ख्याल रखिए न्यूज 18 लोकल के लिए जहांसी से शाशुत सिंग की रिप्रिट